साथ उत्तराखंड में आज से हेली एम्बुलेंस सेवा rishikesh AIIMS को मिली सौगात। पीएम नरेंद्र मोदी ने किया है वर्चुअल उद्घाटन। सीएम पुष्कर सिंह धामी भी मौजूद रहे। गंभीर मरीजों को हेलीकॉप्टर में मिलेगी मुफ्त इलाज और rishikesh AIIMS देश में पहली हेली एम्बुलेंस सेवा शुरू करते हुए इतिहास रचने जा रहा है और इसका उद्घाटन पीएम मोदी ने किया। इस हेली एम्बुलेंस सेवा का नाम संजीवनी है और लगभग चार सालों के इंतजार के बाद भारत को अपनी पहली हेली एम्बुलेंस सेवा मिल रही है और इसके साथ ही rishikesh देश का पहला सरकारी चिकित्सा संस्थान बन जाएगा जहां हेली एम्बुलेंस सेवा उपलब्ध होगी। इस सेवा के शुरू होने से उत्तराखंड में मरीजों को तत्काल मेडिकल उपचार मिलने की सुविधा प्राप्त हो पाएगी। तो rishikesh AIIMS को बड़ी सौगात मिल गई है। हेली एम्बुलेंस सेवा की आज से शुरुआत हो गई है। चार सालों का लंबा इंतजार खत्म हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया। तो इस हेली एम्बुलेंस सेवा का नाम संजीवनी है और लगभग चार सालों के इंतजार के बाद भारत को अपनी पहली हेली एम्बुलेंस सेवा मिल रही है। इसके साथ ही rishikesh देश का पहला सरकारी चिकित्सा संस्थान बन जाएगा जहां हेली एम्बुलेंस सेवा उपलब्ध होगी। मरीजों को अब दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा और हेली एम्बुलेंस सेवा की क्या खासियत है वो भी आपको बता रहे हैं। चार सालों के इंतजार के बाद ये सेवा शुरू हुई है। और इसी खबर पर और ज्यादा बातचीत के लिए सीधे रुख करेंगे अपने सहयोगी का। सुरेंद्र रसीला इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुरेंद्र, चार सालों का लंबा इंतजार खत्म हुआ है, कैसे मील का पत्थर साबित होगी आने वाले वक्त में ये संजीवनी?
देखिए, उत्तराखंड एक हिमालयी राज्य है, भौगोलिक परिस्थितियां हैं और हर समय आपदा का खतरा यहाँ बना रहता है, चाहे गर्मी हो, बरसात हो या फिर सर्दियों में उच्च हिमालयी क्षेत्रों में हिमपात की दिक्कतें हो। एयर एम्बुलेंस के होने से ये फ़ायदा होगा कि अगर किसी इलाके में, कुमाऊं हो, गढ़वाल हो, पहाड़ में मेडिकल इमरजेंसी बहुत ज़्यादा सीवियर है, बहुत ज़्यादा चिंताजनक है, तो हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू किया जा सकेगा। हेलीकॉप्टर से पूरे संसाधन के साथ, जिसमें लाइफ सपोर्ट सिस्टम पूरा होता है, उसके ज़रिए aiims rishikesh में इन पेशेंट्स को लाया जाएगा। प्रधानमंत्री ने इसका वर्चुअल उद्घाटन किया, मुख्यमंत्री कार्यक्रम में मौजूद रहे। ये बहुत बड़ी सौगात है क्योंकि aiims rishikesh में अगर पेशेंट सही समय पर पहुंच जाए तो उसको बेहतर इलाज मिल पाएगा। और उत्तराखंड जैसे पहाड़ी राज्य में ये सबसे बड़ी चुनौती है कि कई बार पेशेंट अस्पताल पहुंच ही नहीं पाते हैं, तो इसलिए देखा जाए तो ये बहुत बेहतर योजना है। और दूसरा, पचास प्रतिशत केंद्र इसमें इसका जो भरपाई होगी वो देखेगा और पचास प्रतिशत राज्य सरकार इस पर खर्च को देखेगी, तो इसलिए इस योजना से राज्य के लोगों को बड़ा फायदा मिलेगा।
बिल्कुल, तो इस योजना से राज्य के लोगों को बड़ा फायदा होने जा रहा है और आने वाले वक्त में कह सकते हैं इसके पॉजिटिव परिणाम भी नजर आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुरेंद्र इस जानकारी के लिए। और अब बढ़ते